स्वागत है आपको एक बार फिर से मेरे YouTube channel पर। तो आज क्लास 12 के गणित प्रश्नावली तीन दशमलव दो के बारे में अध्ययन करेंगे। तो पिछले भाग में प्रश्न नंबर एक से लेकर के प्रश्न नंबर जो है सात तक के सभी प्रश्नों को हल करके बताया जा चुका है। यदि उस भाग का वीडियो आप नहीं देखे होंगे तो प्लेलिस्ट में वीडियो है, वहां से जाकर के उस वीडियो को देख सकते हैं। इस भाग में प्रश्न नंबर आठ से लेकर के आगे के सभी प्रश्नों को हल करके बताया जाएगा और आप सभी विद्यार्थी एक एक क्वेश्चन को अच्छे से समझिएगा। जहां आपको समझ में नहीं आएगा वहां तुरंत आप कमेंट कर सकते हैं। तो प्रश्न नंबर आठ है, यक्स तथा वाई ज्ञात कीजिए। यदि y बराबर दिया गया है तीन है, एक है, दो है, चार है तथा दो यक्स प्लस वाई बराबर दिया गया है एक माइनस तीन जीरो और दो दिया गया है। तो यहाँ पर यक्स तथा y का मान की गणना करना है। तो अब यहाँ y का मान जो है इसमें जो दिया गया है तो यहाँ लिखेंगे पहले हल, और हल लिखने के बाद से पहले y का मान को यहाँ नोट कर लेंगे। Y बराबर क्या दिया गया है, तो y बराबर दिया गया है, कोष्टक में नोट करेंगे, तीन है, एक है, दो है और क्या है, चार है। यह किसका मान है, तो y का मान है। और नीचे लिखेंगे दूसरा जो दिया गया मान है दो यक्स प्लस क्या है, y बराबर क्या है, तो यहाँ दिया गया है एक माइनस तीन जीरो दो। यह किसका मान है, तो दो यक्स प्लस वाई का मान है। अब यहाँ पे जो है y का मान को क्या करेंगे, रख लेंगे। यहाँ y का मान जो निकला है यहाँ पे रख लेंगे। तो यहाँ लिख सकते हैं y का मान रखने पर, मान रखने पर जो y का मान निकला है यहाँ पे क्या करेंगे, रख लेंगे। तो क्या बनेगा, दो यक्स हो जाएगा प्लस हो जाएगा, y का मान क्या है तीन एक दो चार, ये किसका मान है, y का मान है। बराबर कर लेंगे एक माइनस तीन जीरो दो को क्या करेंगे, नोट कर लेंगे। अब यहाँ पे क्या करेंगे, पक्षांतर कर लेंगे। पक्षांतर मतलब यह मान को क्या करेंगे, पक्षांतर कर लेंगे। तो यह प्लस चिन्ह है, जब पक्षांतर करेंगे तो क्या बन जाएगा, माइनस हो जाएगा। तो यहाँ लिखेंगे दो यक्स बराबर हो जाएगा, यहाँ क्या लिखेंगे एक माइनस तीन जीरो दो, और यहाँ क्या करेंगे माइनस, और यहाँ क्या कर लेंगे तीन, एक, दो, चार। मतलब यहाँ पे मान क्या कर लिए, पक्षांतर कर लिए। अब पक्षांतर करके करने के बाद से इसको मान को क्या करेंगे, घटा देंगे। तो घटाएंगे कैसे, दो यक्स को यहाँ नोट करने के बाद से अब पहला पहला से दूसरा दूसरा से क्या करेंगे, घटा। तो अब एक में से किसको घटाएंगे, तीन को, एक माइनस तीन होगा। जीरो में से किसको घटाएंगे, दो को, तो जीरो माइनस क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। माइनस तीन में किसको घटाएंगे, एक को, तो क्या बनेगा, माइनस तीन माइनस एक हो जाएगा। दो में से किसको घटा देंगे, चार को, तो दो माइनस चार हो जाएगा। तो अब यहाँ पे नोट करने के बाद यहाँ लिखेंगे दो यक्स बराबर हो जाएगा, और यहाँ लिखेंगे एक में से तीन घटाएंगे तो क्या होगा, माइनस दो हो जाएगा। माइनस तीन माइनस एक मिलकर के क्या होगा, माइनस जो है चार हो जाएगा। जीरो में से दो घटा देंगे तो जो है माइनस दो हो जाएगा। दो में से चार घटाएंगे तो क्या बनेगा, माइनस दो हो जाएगा। कोष्टक क्या करेंगे, बंद कर देंगे। अब इसमें से कॉमन क्या लेंगे, इसमें से कॉमन क्या लेंगे, तो इसमें से कॉमन जो है दो को कॉमन ले लेंगे। जब दो कॉमन ले लेंगे तो क्या बचेगा यहाँ पर, माइनस एक होगा, और यहाँ हो जाएगा आपका दो दूना चार माइनस दो हो जाएगा। दो जब कॉमन ले लेंगे तो माइनस एक है, दो बाहर चला जाएगा, माइनस एक हो जाएगा। तो अब यहाँ पे ध्यान देंगे, अब दो से दो को क्या करेंगे, काट देंगे, या दो से दो को क्या करेंगे, काट देंगे। काटने के बाद से यहाँ किसका मान निकल गया, यक्स का मान आ गया। यक्स का मान क्या है, माइनस एक, माइनस दो, माइनस एक, माइनस एक। तो यह जो मान निकला है किसका मान निकल गया, यक्स का मान निकल गया। तो यक्स का मान यहाँ निकल गया और वाई का मान जो है इसमें दिया गया था। तो यहाँ पर किसका किसका मान निकल गया, यक्स और वाई का मान निकल गया। तो यहाँ लिख लेंगे अतः यक्स का मान क्या आया है, तो यक्स का मान है माइनस एक, माइनस दो, माइनस एक, माइनस एक, और यहाँ वाई का मान क्या आया है, तो वाई का मान क्या दिया गया था, तीन, एक, दो, चार। ये किसका मान था, वाई का मान। तो यहाँ यक्स और वाई का मान जो है निकल गया। तो समझ में आ गया होगा कैसे इसको हल किया गया। तो प्रश्न नंबर आठ बहुत ही आसान था। अब सीखेंगे प्रश्न नंबर नौ। तो प्रश्न नंबर नौ है यक्स तथा वाई ज्ञात कीजिए। मतलब यक्स तथा वाई का मान ज्ञात करना है। यदि दो कोष्टक में क्या है, एक जीरो तीन यक्स है प्लस वाई एक जीरो दो है बराबर पाँच एक छः आठ जो है यहाँ पे दिया गया है। और यहाँ पे किसका मान ज्ञात करना है, यक्स और वाई का मान की गणना करना है। तो यहाँ यक्स और वाई का मान की गणना कैसे किया जाएगा, तो यहाँ पे सबसे पहले जो लिखेंगे, यहाँ पे जो क्वेश्चन को हल करेंगे, दो पहले यहाँ हल लिख लीजिएगा और हल लिखने के बाद से दो कोष्टक में क्या है, एक जीरो तीन यक्स प्लस लिख लेंगे, कोष्टक में क्या है, वाई वाई एक जीरो दो बराबर क्या है, पाँच एक छः आठ। अब इसको सॉल्व करना है, कैसे सॉल्व करेंगे, बहुत ही क्या है, आसान है। तो यहाँ पे पहले दो से अंदर क्या करेंगे, गुणा करेंगे और गुणा करके इसको जोड़ करके और इसके जो है तुलना कर लेंगे तो यक्स और वाई का मान क्या हो जाएगा, निकल जाएगा। जब दो में गुणा करेंगे तो क्या बनेगा, दो एक नम दो, दो शून्य शून्य, दो तिहाई छः, दो में एक्स का गुणा करेंगे तो दो यक्स हो जाएगा। प्लस कर लेंगे, कोष्टक में क्या हो जाएगा, वाई हो जाएगा, एक हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, दो हो जाएगा, कोष्टक बंद हो जाएगा, बराबर क्या होगा, कोष्टक में पाँच एक छः आठ को क्या करेंगे, नोट कर लेंगे। तो ये दो से जो गुणा हुआ है समझ में आ गया होगा, दो एक नाम दो, दो शून्य शून्य, दो तीन छः, दो में एक्स का गुणा करेंगे दो एक्स हो जाएगा। अब यहाँ पे क्या करेंगे, अब इसको जोड़ लेंगे। तो कैसे जोड़ेंगे, बहुत आसान है। दो में किसको जोड़ेंगे, वाई को, तो क्या बन जाएगा, दो प्लस वाई हो जाएगा। छः में किसको जोड़ेंगे, जीरो को, तो छः प्लस जीरो हो जाएगा। जीरो में किसको जोड़ेंगे, एक को, तो जीरो प्लस एक हो जाएगा। दो एक्स में किसको जोड़ेंगे, दो को, तो क्या बनेगा, दो एक्स प्लस दो हो जाएगा। कोष्टक बंद हो जाएगा, बराबर कर लेंगे। और यहाँ पे क्या नोट करेंगे, पाँच एक छः आठ हो जाएगा। अब यहाँ पे दो प्लस वाई हो जाएगा, ये छः में जीरो जोड़ेंगे तो छः होगा और जीरो में एक जोड़ेंगे तो एक हो जाएगा, दो एक्स प्लस दो हो जाएगा। उसके बाद से आगे अब बढ़ेंगे अब, तो अब यहाँ पे कोष्टक में लिखेंगे दो प्लस वाई और यहाँ हो जाएगा एक हो जाएगा, छः हो जाएगा और यहाँ जो है दो यक्स प्लस दो हो जाएगा। कोष्टक बंद कर लेंगे, बराबर हो जाएगा पाँच एक छः आठ। अब यहाँ पे लिखेंगे तुलना करने पर, तुलना करने पर, तुलना करने पर। अब तुलना करेंगे तो दो प्लस वाई कितने के बराबर होगा, पाँच के बराबर होगा। तो दो प्लस वाई बराबर क्या हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। मतलब दो प्लस वाई कितने के बराबर, पाँच के। ये छः है तो देखिए छः के बराबर है, एक है तो एक के बराबर है, और दो एक्स प्लस दो कितने के बराबर कर लेंगे, आठ के बराबर कर। तो अब यहाँ दो को क्या करेंगे, पक्षांतर करेंगे। तो दो बराबर क्या बनेगा, पाँच माइनस दो हो जाएगा। Y बराबर क्या हो जाएगा, पाँच में से दो को घटा देंगे तो क्या बनेगा यहाँ पर, तीन। तो y का मान क्या आ गया, तीन आ गया। कितना आसान है, छः है तो छः मिल गया, वन है तो वन मिल गया। अब क्या करेंगे, दो एक्स प्लस दो कितने के बराबर करेंगे, तो यहाँ लिख लेंगे दो यक्स प्लस दो कितने के बराबर होगा, आठ के बराबर हो जाएगा। अब दो को क्या करेंगे, पक्षांतर कर लेंगे। तो यहाँ लिखेंगे दो यक्स बराबर क्या हो गया, आठ माइनस दो हो गया। दो यक्स बराबर क्या होगा, छः, आठ में से दो जाएगा तो छः हो जाएगा। यक्स बराबर क्या होगा, छः बटा दो होगा, दो तिहाई छः। यक्स का मान क्या आ गया, तीन आ गया। तो यक्स का मान तीन आ गया और वाई का मान क्या आ गया, छः, वाई का मान भी तीन आ गया। तो यक्स का मान तीन और वाई का मान तीन, तो यहाँ लिखेंगे अतः यक्स का मान क्या आया है, तीन आया, और वाई का मान भी क्या आया, तो वाई का मान भी तीन आ गया। यही क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा। तो समझ में आ गया होगा प्रश्न नंबर नौ। तो अब सीखेंगे प्रश्न नंबर दस। तो प्रश्न नंबर दस है, प्रदत्त समीकरण यक्स वाई जेड तथा टी के लिए हल कीजिए यदि। दो कोष्टक में क्या है, X Y Z T plus तीन वन जीरो माइनस एक दो बराबर तीन तीन चार पाँच छः दिया गया है। तो अब इसमें से जो है चार मान की गणना करेंगे, यक्स का, वाई का, जेड का और किसका, टी की गणना करेंगे। तो यहाँ सबसे पहले जान, यहाँ पे क्या लिखेंगे, हल। और हल लिखने के बाद से इस क्वेश्चन को पहले नोट करेंगे। तो यहाँ लिखेंगे दो कोष्टक में क्या है, यक्स है और क्या है, Y Z T plus three, यहाँ लिखेंगे one zero minus one two बराबर क्या है, थ्री है, थ्री फोर फाइव सिक्स। इतना नोट करने के बाद से अब काम करेंगे, यह दो से जो है इसमें अंदर गुणा होगा, तीन से इसमें अंदर गुणा होगा, तीन से इसमें गुणा कर लेंगे। जब दो से गुणा करेंगे तो क्या बनेगा, दो यक्स हो जाएगा, दो वाई हो जाएगा, दो जेड हो जाएगा, दो टी हो जाएगा। अब दो से गुणा करने के बाद से अब इसमें तीन से गुणा करेंगे, तो तीन से गुणा करेंगे तो तीन एक नम तीन, तीन शून्य या शून्य, तीन एक नम माइनस तीन, तीन दूना छः, बराबर कर लेंगे। अब यहाँ तीन से गुणा तीन तिरिकी नौ, तीन चौको बारह, तीन पचे पंद्रह, तीन छके अठारह, तीन से अंदर गुणा हो गया। गुणा करने के बाद से क्या करेंगे, अब दो यक्स में किसको जोड़ेंगे, तीन को, दो जेड में किसको घटाएंगे, माइनस तीन को, यहाँ माइनस है और यहाँ प्लस है, तो क्या बनेगा अगला लाइन, तो अगला लाइन लिखेंगे दो यक्स में किसको जोड़ लेंगे, तो दो यक्स में किसको जोड़ेंगे, दो यक्स में तीन को क्या करेंगे, जोड़ लेंगे, तो दो यक्स प्लस क्या हो जाएगा, तीन हो जाएगा। दो जेड में किसको यहाँ घटा देंगे, माइनस तीन को घटा देंगे। दो वाई में किसको जोड़ेंगे, जीरो को, तो दो वाई प्लस क्या हो जाएगा, जीरो को। दो टी में किसको जोड़ेंगे, छः को, तो दो टी प्लस छः हो जाएगा। कोष्टक बंद करेंगे, बराबर कर लेंगे। अब यहाँ का लिखेंगे नौ बारह पंद्रह अट्ठारह।
नोट करने के बाद से अब आगे बढ़ेंगे। तो आगे क्या हो जाएगा यहाँ पर? दो यक्स प्लस क्या होगा? तीन होगा। दो वाई में ज़ीरो जोड़ेंगे तो क्या बनेगा? दो वाई होगा। दो जेड में तीन घटाएँगे दो जेड माइनस तीन होगा। दो टी माइनस छः हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। और यहाँ क्या लिखेंगे? नौ, बारह, पंद्रह, अठारह। अब यहाँ पे जो लिखेंगे तुलना करने पर, अब यहाँ पे तुलना कर लेंगे। लिखेंगे तुलना करने पर, तुलना करने पर। अब तुलना करेंगे तो क्या लिखेंगे यहाँ पर? दो यक्स प्लस तीन कितने के बराबर होगा? दो यक्स प्लस तीन कितने के? नौ के बराबर हो जाएगा। तो दो यक्स प्लस तीन बराबर क्या होगा? नौ के बराबर होगा। तीन को पक्षांतर कर लेंगे। दो यक्स बराबर नौ माइनस तीन हो जाएगा। नौ में से तीन को घटा देंगे तो क्या बनेगा? दो यक्स बराबर क्या हो गया? छः हो जाएगा। तो यक्स बराबर क्या हो जाएगा? छः बटा दो दो से छः को काट देंगे तो यक्स का मान क्या आ जाएगा? यक्स का मान जो है तीन आ जाएगा। तो यक्स बराबर तीन हो जाएगा। तो यक्स का मान तीन निकल गया। अब अगला जो तुलना करेंगे, अब ये दो जेड माइनस तीन जो है किसके बराबर होगा? पंद्रह के। तो लिखेंगे दो जेड माइनस तीन बराबर क्या हो गया? पंद्रह। तीन को पक्षांतर कर लीजिए, दो जेड बराबर क्या हो जाएगा? पंद्रह प्लस तीन हो जाएगा। पंद्रह तीन क्या हो जाएगा? अट्ठारह। दो जेड बराबर अट्ठारह हो गया। जेड बराबर क्या हो जाएगा? अट्ठारह बटा दो, दो से काट देंगे, जेड बराबर क्या आ गया? नौ आ गया। तो समझ में आ रहा होगा कैसे इसको हल किया जा रहा है। अब अगला जो बनेगा, अगला यहाँ लिख सकते हैं, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। अब यहाँ पे जो है जगह थोड़ा सा कम है, इसलिए यहाँ पर जो तुलना कर लेंगे, दो वाई बराबर क्या कर लेंगे? बारह। दो वाई कितने के बराबर होगा? बारह के। तो दो वाई बराबर क्या हो गया? बारह। वाई बराबर क्या हो जाएगा? दो को नीचे भेजेंगे, बारह बटा दो, दो से काट देंगे, वाई बराबर क्या हो गया? छः। तो वाई का मान जो है छः आ गया। तो समझ में आ रहा होगा यहाँ यक्स का मान निकला और यहाँ जेड का मान निकला और यहाँ किसका मान निकला? वाई का मान निकला। अब एक और मान निकालना है, तो यहाँ पे किसका मान अब तुलना करेंगे? दो टी माइनस छः किसके बराबर कर लेंगे? दो टी माइनस छः बराबर क्या है? अट्ठारह। छः को पछांतर करेंगे, दो टी बराबर अट्ठारह प्लस छः हो जाएगा। तो अट्ठारह और छः मिल करके क्या हो जाएगा? चौबीस हो जाएगा। टी बराबर क्या हो जाएगा? चौबीस बटा जो है क्या होगा? दो, दो से काट देंगे, टी का मान जो है बारह आ गया। तो यहाँ पे सबका मान जो है निकल गया, यक्स का भी मान निकल गया, यहाँ यक्स का मान, यहाँ वाई का मान, यहाँ पे जेड का मान और यहाँ पे टी का मान जो है निकल गया। थोड़ा सा जगह कम था इसलिए यहाँ पर जो है ऐसे जो कॉलम बना करके हल किए हैं। आप ऐसे अगर हल नहीं करना चाहते हैं तो इसके नीचे जो है आप लोग नोट कर सकते। अक्स कोष्टक में दिया गया दो है, यहाँ तीन है, प्लस वाई माइनस एक वन है बराबर दस और नीचे क्या दिया गया पाँच है, तो यक्स तथा वाई के मान ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर यक्स और वाई का मान की गणना करना है। तो यहाँ सबसे पहले लिखेंगे हल, और हल लिखने के बाद से इस क्वेश्चन को पहले नोट करेंगे। तो यक्स कोष्टक में क्या है, दो है, तीन है, और यहाँ लिखेंगे प्लस वाई कोष्टक में माइनस एक है, एक है, बराबर क्या हो जाएगा, कोष्टक में दस, और यहाँ क्या लिखेंगे पाँच। अब यहाँ पे काम करेंगे, यक्स का गुणा जो है दो में करेंगे, यक्स का गुणा तीन में करेंगे, वाई के गुणा माइनस एक में कीजिएगा, वाई के गुणा एक में करेंगे। जब दो में यक्स का गुणा करेंगे तो क्या बनेगा, दो यक्स हो जाएगा। दो में तीन का गुणा करेंगे तो क्या बनेगा, तीन यक्स हो जाएगा। कोष्टक क्या हो जाएगा, बंद हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, और यहाँ क्या करेंगे, वाई एक करना माइनस जो है वाई की वाई हो जाएगा। वाई में है एक का गुणा करेंगे तो क्या बनेगा, वाई हो जाएगा, बराबर क्या हो जाएगा, दस, और यहाँ क्या है पाँच, नीचे नोट कर लेंगे। तो समझ में आ रहा होगा कैसे इसको हल किया जा रहा है। अब यहाँ पे ध्यान देंगे, अब ये दो यक्स में क्या जोड़ेंगे, प्लस है तो, और यहाँ प्लस में क्या जोड़ा जाएगा, माइनस वाई है, और यहाँ तीन यक्स में इसको वाई को जोड़ लेंगे तो क्या बनेगा यहाँ पर, तो लिखेंगे कोष्टक लगा लेंगे, मतलब इसको आव्यूह कहा जाता है। दो यक्स प्लस माइनस मिलता है तो क्या बनता है, माइनस वाई हो जाएगा। तीन यक्स में किसको जोड़ लेंगे तो तीन यक्स प्लस क्या हो जाएगा, वाई हो जाएगा, और यहाँ बराबर क्या है, तो बराबर जो है दस है, और क्या है नीचे पाँच है। तो अब जो है यहाँ पे लिख लेंगे तुलना करने पर, क्या लिखेंगे, तुलना करने पर। जब तुलना करेंगे तो यहाँ पे दो समीकरण बनेगा, तो लिखेंगे तुलना करने पर। अब यहाँ तुलना कर लेंगे, तो तुलना करेंगे तो क्या आएगा यहाँ पर, दो यक्स माइनस वाई कितने के बराबर होगा, तो दस के बराबर हो जाएगा। तो यह बन जाएगा समीकरण नंबर एक हो जाएगा। और नीचे कितना है, तो तीन यक्स प्लस वाई बराबर क्या है, पाँच है। तो यह बन जाएगा समीकरण नंबर दो बन जाएगा। तो समीकरण एक बन गया और समीकरण दो बन गया, समझ में आ रहा होगा। अब यहाँ पे क्या करेंगे, इसको लिख लेंगे यहाँ पर, ये माइनस है और ये प्लस है, विपरीत चिन्ह है, तो यहाँ लिख दीजिएगा जोड़ने पर, मतलब समीकरण एक और समीकरण दो को क्या कर सकते हैं, जोड़ने, जोड़ेंगे। तो जोड़ेंगे तो क्या होगा, y से y को काट देंगे, दो यक्स तीन यक्स मिलकर के क्या बनेगा, पाँच यक्स हो जाएगा, बराबर क्या हो गया, दस पाँच मिलकर के पंद्रह हो जाएगा। तो यक्स बराबर क्या हो गया, तो यक्स बराबर पंद्रह बटा में क्या जाएगा, बटा में क्या हो जाएगा, पाँच हो जाएगा, पाँच तिहाई पंद्रह। तो यक्स बराबर क्या हो गया, तो यक्स बराबर जो है तीन आ गया। तो यक्स का मान यहाँ पे कितना निकला, तो यक्स का मान तीन आ गया। अब यक्स का मान किसी भी अगर समीकरण में रख दिया जाएगा तो किसका मान निकलेगा, y का मान निकल जाएगा। तो यहाँ लिखेंगे यक्स बराबर, यक्स बराबर तीन समीकरण एक में रखने पर, समीकरण एक में रखने पर।
रखने पर अब यक्स के जगह पे तीन रख देंगे। तो समीकरण एक क्या है, तो समीकरण एक जो है दो यक्स माइनस वाई बराबर क्या था, दस था। तो यहाँ पे जो मान निकला है किसका मान निकला है, यक्स का। तो जो यक्स का मान जब यहाँ रखेंगे तो क्या बनेगा, दो गुणे यक्स का मान तीन माइनस वाई बराबर क्या होगा, दस हो जाएगा। दो में तीन का गुणा करेंगे तो दो तिहाई क्या बनेगा, छः माइनस वाई बराबर क्या हो जाएगा, दस हो जाएगा। अब छः को क्या करेंगे, पक्षांतर कर लेंगे। तो छः पक्षांतर करेंगे तो माइनस जो है माइनस वाई बराबर हो जाएगा और दस में से किसको घटा देंगे, छः को घटा देंगे तो माइनस वाई बराबर क्या हो जाएगा, दस में से छः जाएगा तो क्या जाएगा, चार माइन दस में से छः जाएगा तो क्या बनेगा, चार हो जाएगा। और यह माइनस जब इसके पास जाएगा तो जब माइनस इसके पास चला जाएगा तो y बराबर जो है माइनस चार हो जाएगा। तो y का मान जो निकल गया, y का मान कितना निकला, y का मान माइनस चार और x का मान कितना निकला था, तीन। तो यहाँ लिख लेंगे अतः अतः x बराबर जो है तीन निकला है और y बराबर क्या निकला है, चार, माइनस चार निकला है। यही क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा। तो समझ में आ गया होगा कैसे इसको हल किया गया। तो अब प्रश्न नंबर बारह के बारे में समझेंगे। यदि तीन कोष्टक में यक्स है, यहाँ y है, z है, w है, बराबर है, यक्स है, माइनस एक है, छः है और यहाँ पर जो है दो डब्लू दिया गया है, प्लस चार z plus W x plus Y, यहाँ पे तीन है, तो किसका किसका मान ज्ञात करना है, यक्स का, वाई का, जेड का तथा डब्लू का मान ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पे जो है चार मान की गणना करना है, बहुत ही आसान है। तो पहले सबसे पहले लिखेंगे यहाँ पर हल, और हल लिखने के बाद से यहाँ पे पहले इस क्वेश्चन को नोट करेंगे। तीन क्या है, यक्स है, जेड है, वाई है, डब्लू है, बराबर क्या है, यक्स माइनस एक छः दो डब्लू लिखेंगे प्लस क्या है, चार जेड प्लस डब्लू और यहाँ क्या है, यक्स प्लस वाई और यहाँ पे तीन है। तो अब यहाँ पे जो क्वेश्चन नोट हो गया, तो नोट करने के बाद से तीन से इसके अंदर गुणा कर लेंगे और इस दोनों को क्या करेंगे, जोड़ लेंगे। तो जब तीन से गुणा करेंगे तो क्या बनेगा, यहाँ पर तीन यक्स हो जाएगा, तीन में वाई का गुणा करेंगे तो तीन वाई हो जाएगा, तीन में जेड का गुणा करेंगे तो तीन जेड हो जाएगा और तीन जो है डब्लू हो जाएगा, बराबर कर लेंगे। और यहाँ पे क्या होगा, यक्स में किसको जोड़ेंगे, चार को, तो यक्स प्लस क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा। और छः में जब यक्स प्लस वाई को जोड़ लेंगे तो क्या बनेगा, छः प्लस यक्स प्लस वाई हो जाएगा।
माइनस एक में किसको जोड़ेंगे, जेड प्लस क्या हो जाएगा, डब्लू हो जाएगा। और यहाँ दो डब्लू में किसको जोड़ेंगे, तीन को, तो क्या बनेगा, दो डब्लू प्लस क्या हो जाएगा, तीन हो जाएगा। अब यहाँ पे लिख लेंगे तुलना करने पर, क्या लिखेंगे, तुलना करने पर। अब तुलना करके क्रमशः जो है मान को निकाला जाएगा। तुलना करने पर तुलना करेंगे तो तीन यक्स जो है कितने के बराबर होगा, तो यह तीन यक्स जो है यक्स प्लस चार के बराबर हो जाएगा। तो यहाँ लिखेंगे तीन यक्स बराबर क्या है, यक्स प्लस जो है चार के क्या होगा, बराबर हो जाएगा। अब यहाँ यक्स का मान को क्या करेंगे, पक्षांतर कर लेंगे। तो यह यक्स जो है प्लस है तो इसे पक्षांतर करेंगे तो क्या बनेगा, माइनस यक्स हो जाएगा, बराबर क्या हुआ चार। तीन यक्स में से एक घटा देंगे तो दो यक्स बराबर क्या हो जाएगा, चार। तो यक्स बराबर क्या हो जाएगा, चार, और बटा में नीचे चला जाएगा तो क्या बनेगा, चार बटा क्या बन जाएगा, चार बटा दो हो जाएगा। दो से चार को काट देंगे तो यक्स बराबर क्या आ गया, दो आ गया। तो यक्स का मान यहाँ पे निकल गया, यक्स का मान कितना आ गया, यक्स का मान दो आ गया। अब यहाँ पे जो है वा अगला मान को ध्यान देंगे। अब यहाँ पे जो है छः प्लस यक्स प्लस वाई कितने के बराबर है, तो तीन वाई के क्या है, बराबर है। इसका मतलब लिखेंगे तीन वाई कितने के बराबर है, तो छः प्लस यक्स प्लस वाई के क्या है, बराबर है। अब इस वाई का मान को पक्षांतर कर लेंगे तो क्या बन जाएगा, तीन वाई बराबर माइनस, और इसको पक्षांतर करेंगे तो वाई हो जाएगा बराबर छः प्लस यक्स हो जाएगा। तीन वाई में से एक वाई को घटाएंगे तो क्या बनेगा, दो वाई हो जाएगा बराबर छः। यक्स का मान कितना निकला है, तो यहाँ यक्स का मान दो निकला है, तो यह यक्स के जगह पे क्या रख देंगे, दो रख देंगे, क्योंकि यक्स का मान दो निकल चुका है। तो छः और दो मिलेगा तो क्या बनेगा, दो वाई बराबर क्या हो जाएगा, आठ हो जाएगा। तो वाई बराबर क्या बन जाएगा, आठ बटा दो हो जाएगा। वाई बराबर क्या आ गया, वाई बराबर चार आ गया। तो y का मान चार निकल गया। तो समझ में आ रहा होगा कि y का मान कैसे निकला है। तीन वाई कितने के बराबर किए हैं, छः प्लस एक्स प्लस वाई के बराबर जब हुआ है। अब यहाँ क्या होगा, तीन जेड जो है कितने के बराबर होगा, यह ध्यान देंगे। और यहाँ क्या है, दो डब्लू प्लस तीन कितने के बराबर होगा, तो यहाँ दो डब्लू प्लस तीन कितने के बराबर होगा, तो तीन डब्लू जो है किसके बराबर कर लेंगे, दो डब्लू प्लस तीन के क्या कर लेंगे, बराबर कर लेंगे। तो अब यहाँ पे लिख लेंगे, अगला जो लिखेंगे क्या लिखेंगे, तीन जो है डब्लू कितने के बराबर होगा, दो डब्लू प्लस जो है क्या होगा, तीन के बराबर हो जाएगा। अब इसको पक्षांतर करेंगे तो तीन डब्लू माइनस दो डब्लू बराबर तीन, तो तीन डब्लू में से दो डब्लू घट जाएगा तो डब्लू बराबर क्या गया, तीन आ गया। तो यहाँ पे जो है तीन मान निकल चुका है।
यहाँ एक्स का मान निकला है और यहाँ जो है वाई का मान निकला है और यहाँ डब्लू का मान निकला है। अब जेड वाला मान को निकालेंगे तो यहाँ जो जेड वाला मान देखेंगे तीन जेड कितने के बराबर होगा, तो तीन जेड जो बराबर होगा माइनस एक प्लस जेड प्लस डब्लू के क्या होगा, बराबर होगा। तो यहाँ लिख लेंगे तुलना करने पे जो लिखा गया है तो क्या होगा यहाँ पर तीन जेड कितने के बराबर होगा, माइनस एक प्लस जेड प्लस डब्लू। अब जेड को पक्षांतर कर लेंगे तो तीन जेड माइनस जेड बराबर क्या होगा, माइनस एक प्लस डब्लू। अब डब्लू का मान यहाँ देखेंगे कितना निकला है, तीन निकला है, तो यहाँ तीन यहाँ पे इसके स्थान पे क्या करेंगे, रख लेंगे। तो दो जेड बराबर क्या होगा, माइनस एक प्लस और ये बन जाएगा तीन। तो तीन में से एक को घटा देंगे तो दो जेड बराबर क्या हो गया, दो हो जाएगा। तो जेड बराबर क्या होगा, दो बटा दो हो जाएगा। दो से दो को क्या करेंगे, काट देंगे, तो जेड का मान कितना आ गया, एक आ गया। तो यहाँ जेड का मान एक आ गया, सबका मान जो है निकल गया। यहाँ पर किसका मान रखा गया है, तो याद रखिएगा डब्लू का मान जो है तीन निकला है, तो वो मान को यहाँ पे रखे हैं। तो लिख देंगे यहाँ पर अतः यक्स बराबर क्या है, दो है, वाई बराबर क्या है, चार है, और जेड बराबर क्या है, जेड बराबर एक है, और डब्लू बराबर क्या है, तीन है। ये इसका क्या हो जाएगा। तो अब समझेंगे प्रश्न नंबर तेरह। तो प्रश्न नंबर तेरह क्या है, यदि एफ एक्स बराबर दिया गया है, कास एक्स है, साइन एक्स है, जीरो है, माइनस साइन एक्स है, कास एक्स है, जीरो है, जीरो जीरो एक, तो सिद्ध कीजिए F X into F Y बराबर क्या लाना है, एफ एक्स प्लस वाई जो है सिद्ध करके दिखाना है। तो कैसे सिद्ध कर किया जाएगा, तो आप सभी विद्यार्थी एक एक लाइन को अच्छे से समझिएगा, जहां आपको समझ में नहीं आएगा वहां तुरंत आप सभी विद्यार्थी कमेंट कर सकते हैं। तो यहाँ एफ एक्स का मान क्या दिया गया है पहले यहाँ नोट कर लेंगे। तो एफ एक्स का मान है कास यक्स है, यहाँ पे साइन यक्स है, और यहाँ जो दिया गया है जीरो है, और यहाँ माइनस जो है साइन यक्स है, और यहाँ जो मान दिया गया है कास यक्स है, और यहाँ जीरो दिया गया है, जीरो जीरो और यहाँ एक है। तो यह किसका मान है, तो एफ यक्स का मान है। अब यहाँ जब एफ यक्स का मान है तो यहाँ पे इसी प्रकार अगर यहाँ एफ वाई का मान निकालते हैं, मतलब इसको एफ वाई बनाते हैं, तो यहाँ क्या लिखेंगे, एफ वाई। तो जैसे यक्स बनाए हैं, जैसे यक्स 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 दिखाई दे रहा है, तो इसी प्रकार यहाँ का बन जाएगा, तो या कास क्या हो जाएगा वाई, और यहाँ का हो जाएगा साइन जो है वाई, नीचे क्या हो जाएगा जीरो माइनस साइन क्या हो जाएगा वाई, यहाँ का हो जाएगा cos Y zero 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 एक।
तो यहाँ यक्स है तो पूरा में आपको जहाँ जहाँ दिखाई दे रहा है यक्स है, और इसी प्रकार वाई बनाते हैं तो वाई वाई पूरा बन जाएगा। तो अगर यहाँ पे यक्स प्लस वाई बनाना हो तो कैसे बनेगा, तो एफ यक्स प्लस वाई कैसे बनेगा, तो यहाँ लिखेंगे कास यक्स, जो वाई था उसके जगह क्या लिख सकते हैं, यक्स प्लस वाई लिख सकते हैं। साइन जो है क्या है, वाई है तो क्या लिख सकते हैं, यक्स प्लस वाई लिख सकते हैं। जीरो हो जाएगा माइनस साइन जो है यहाँ क्या हो जाएगा, यक्स प्लस जो है वाई हो जाएगा, यहाँ क्या हो जाएगा, कास यक्स प्लस वाई हो जाएगा, और यहाँ जीरो हो जाएगा, जीरो जीरो एक। तो यह कैसी बना, बस थोड़ा सा आपको ध्यान देंगे। यक्स है तो यक्स रहेगा, वाई है तो वाई रहेगा, और यक्स प्लस वाई है तो यक्स प्लस वाई रहेगा। तो यहाँ समीकरण नंबर एक बना लीजिएगा और इसको समीकरण नंबर दो बना लीजिए और इसको जो है समीकरण नंबर तीन बना लीजिए। अब हम लोग सिद्ध करेंगे। तो सिद्ध करने में क्या है कि F X into F Y, मतलब यहाँ पे जो है एल एच एस लिखेंगे और एल एच एस में क्या लिखेंगे, एफ यक्स, क्या लिखेंगे, F X into F Y. तो इसका मतलब यह हो गया कि एफ यक्स का मान रखेंगे। तो एफ यक्स का मान क्या है यहाँ पे रख लेंगे। तो एफ यक्स का मान क्या है, तो लिखेंगे cos x sine x zero minus sine x cos x, और क्या हो जाएगा जीरो, और यहाँ होगा जीरो, यहाँ हो जाएगा जीरो एक। ये किसका मान है, तो एफ यक्स का मान है, और यहाँ जो मान है ये किसका मान रखेंगे, एफ वाई का। तो क्या है, कास वाई है माइनस साइन वाई है, यहाँ क्या है जीरो है, और यहाँ लिखेंगे साइन जो है वाई है जीरो है, कास वाई है, यहाँ जीरो है, जीरो एक है। तो यहाँ पे जो मान रखे हैं ये किसका मान रखे हैं, तो एफ वाई का मान रखे हैं। तो अब यहाँ पे क्या करेंगे, गुणा करेंगे। तो गुणा करने का नियम जो है बताया जा चुका है कैसे इसको गुणा किया जाता है। तो आप सभी विद्यार्थी सीख लीजिए कैसे इसको गुणा करेंगे। तो कैसे गुणा करेंगे, यहाँ पहले कास का गुणा मतलब पहला, इस पहला से दूसरा, दूसरा से तीसरा, तीसरा से गुणा करेंगे। तो अब यहाँ गुणा कास का गुणा किस में करेंगे, कास वाई में करेंगे। तो क्या लिखेंगे, cos x into cos y, मतलब पहला इस पहला से गुणा हो चुका। अब माइनस साइन का गुणा जब साइन वाई में करेंगे तो क्या होगा, माइनस साइन यक्स इंटू साइन क्या हो जाएगा, वाई हो जाएगा। और जीरो का गुणा जब जीरो में करेंगे तो क्या बनेगा, प्लस जीरो हो जाएगा। मतलब पहला पहला से, दूसरा दूसरा से, तीसरा तीसरा से गुणा हो चुका। अब यहाँ पे भी ऐसे गुणा करेंगे, कास के गुणा माइनस साइन में करेंगे तो क्या बनेगा, तो यहाँ लिखेंगे माइनस कास, माइनस कास हो कास यक्स है तो माइनस कास, ये माइनस होने की वजह से माइनस को आगे लिख देंगे, cos x into sine y हो जाएगा। मतलब पहला इस पहला से गुणा हो चुका। अब माइनस साइन का गुणा कास में करेंगे तो क्या बनेगा, माइनस माइनस हो जाएगा। और यह साइन का गुणा माइनस साइन एक्स का गुणा जब कास वाई में करेंगे तो माइनस क्या हो जाएगा, साइन यक्स इंटू कास क्या बनेगा, वाई। समझ में आ रहा होगा। और जीरो का गुणा जब जीरो में करेंगे तो प्लस क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो आप सभी विद्यार्थी इस गुणा को सीख लीजिए, मतलब पहला पहला से, दूसरा दूसरा से और तीसरा तीसरा से गुणा कर लेंगे। अब यहाँ पे जो है जीरो, अब यहाँ कास का गुणा किसमें करेंगे, जीरो में, तो जीरो होगा। माइनस साइन में गुणा करेंगे जीरो में तो जीरो होगा, और जीरो में वन का गुणा करेंगे तो जीरो हो जाएगा। तो लास्ट में क्या लिख देंगे, जीरो। तीसरा वाला जो क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। तो इसी प्रकार जो है अब यह जो है दूसरा लाइन का गुणा करेंगे, तो ये अब पहला इस पहला से गुणा करेंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ क्या है साइन है, साइन एक्स है, और किसमें गुणा करेंगे, कास वाई में गुणा कर लेंगे। और कास का गुणा किसमें करेंगे, साइन में, तो यहाँ प्लस जो है कास यक्स हो जाएगा और साइन क्या हो जाएगा, वाई हो जाएगा। और जीरो का गुणा जीरो में करेंगे प्लस जीरो हो जाएगा। मतलब पहला पहला से, दूसरा दूसरा से और तीसरा तीसरा से। अब यहाँ पे पहला इस पहला से गुणा करेंगे तो क्या आ जाएगा, माइनस साइन यक्स इंटू क्या हो जाएगा, साइन वाई हो जाएगा। और यह जो है पहला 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 से हो गया, दूसरा से जब गुणा करेंगे तो क्या बनेगा, यहाँ बनेगा plus cos x into cos y हो जाएगा। और जीरो का गुणा जब जीरो में करेंगे तो प्लस जीरो हो जाएगा। अब यह साइन का गुणा जीरो में करेंगे तभी जीरो होगा, कास का गुणा जीरो में करेंगे तभी जीरो होगा, और जीरो का गुणा वन में करेंगे तो ये भी का लास्ट में तीसरा वाला जो फलन क्या आ जाएगा, पूरा मान जीरो हो जाएगा। तो समझ में आ गया होगा। अब ये लास्ट लाइन है, जीरो का गुणा कास में करिए क्या बनेगा, जीरो बनेगा। साइन में जीरो का गुणा साइन में करेंगे तो भी क्या बनेगा, जीरो बनेगा। और वन का गुणा जीरो में करेंगे तो प्लस ये भी क्या बनेगा, जीरो बनेगा। जीरो का गुणा माइनस साइन में करेंगे तो ये भी जीरो हो जाएगा। फिर जीरो का गुणा कास में करेंगे तभी जीरो हो जाएगा। और जो है जीरो का गुणा जो है वन का गुणा जो जीरो में करेंगे तभी क्या बनेगा, जीरो बनेगा।
अब जीरो का गुणा जीरो में करेंगे तभी जीरो हो जाएगा, जीरो का गुणा जीरो में करेंगे जीरो हो जाएगा, और एक का गुणा एक में करेंगे तो एक बन जाएगा। यहाँ जगह न होने के वजह से जो है पूरा गुणा जो है नहीं लिखा जा रहा है। तो आप चाहते हैं तो पूरा गुणा लिख सकते हैं। पूरा गुणा को लिखने के बाद से जब इसको हल करेंगे तो पहला वाला मान जीरो आ जाएगा, दूसरा का भी मान जीरो आएगा और तीसरा का जो मान आएगा एक आ जाएगा। तो अब अगला लाइन क्या बनेगा, तो यहाँ अगला लाइन जो बनेगा, अब यहाँ पे जो है cos x cos y minus sine x into क्या है साइन वाई, और ये जीरो इसमें जोड़ेंगे तो यहाँ जीरो जोड़ने के बाद से क्या आ जाएगा, कास यक्स हो जाएगा, कास वाई हो जाएगा, माइनस साइन यक्स है और क्या है साइन वाई है। यहाँ नोट कर लेंगे। अब वहाँ अगला लाइन क्या बनेगा यहाँ पर, इसमें से तो कॉमन आप ले सकते हैं, माइनस को कॉमन ले लीजिए, तो यहाँ साइन को आगे कर लीजिएगा, साइन यक्स इंटू क्या है कास वाई, अब प्लस जो हो जाएगा कास यक्स इंटू क्या हो जाएगा साइन वाई हो जाएगा। इस जीरो को जोड़ लिया गया और लास्ट में ये जीरो बचा है, यह जीरो जो तीसरा पद में है। तो यह पहला लाइन जो है आप सभी विद्यार्थी समझ लिए होंगे। और यहाँ पे साइन को आगे क्यों किया गया है, यहाँ साइन को आगे इसलिए किया गया क्योंकि यहाँ सूत्र बन जाएगा। अब यहाँ पे अगला लाइन में लिखेंगे यह क्या है, साइन क्या है यक्स है, तो यहाँ लिखेंगे साइन यक्स हो जाएगा। साइन क्या है यक्स है, तो साइन यक्स इंटू क्या है कास वाई है, प्लस जो है कास यक्स है इंटू क्या है साइन वाई है। अब यहाँ पे जो है माइनस को कॉमन ले लेंगे, तो माइनस जब कॉमन ले लेंगे या माइनस को कॉमन न लिया जाए तो अगर कास यक्स को आगे लिख दिया जाए और कास वाई को आगे लिख दिया जाए और साइन को जो है पीछे लिख दिया जाए तो एक सूत्र बन जाएगा। तो यहाँ लिखेंगे cos x into cos y minus sine x into क्या है साइन वाई हो जाएगा, और यहाँ जो है क्या है जीरो है, जीरो जीरो जोड़ेंगे तो जीरो बनेगा, जीरो जीरो जोड़ेंगे तो जीरो बनेगा, एक है तो यहाँ नोट कर लेंगे। अब अगला लाइन जो बनेगा ये फार्मूला बन जाएगा, बस फार्मूला बनेगा और आंसर आ जाएगा। तो सूत्र जो है ये क्लास ग्यारह में पढ़े होंगे, cos A cos B minus sine A into sine B, यह फार्मूला है। ये किसका फार्मूला है, तो कास यक्स प्लस वाई का, मतलब कास ए प्लस बी का जो है यह फार्मूला है। और यहाँ पे देखेंगे माइनस है तो माइनस नोट कर लेंगे, sine A cos A, sine A cos B cos A sine B, यह भी जो है फार्मूला है। यह फार्मूला किसका है, तो साइन ए प्लस बी का है, तो साइन यक्स प्लस वाई का हो जाएगा और यह हो गया जीरो। तो फार्मूला अगर याद है तो आसान है, फार्मूला नहीं याद है तो थोड़ा सा आपको दिक्कत होगा। अब sine x cos y cos x sine y, ये भी क्या है फार्मूला है। तो किसका फार्मूला है, साइन यक्स प्लस वाई का यह फार्मूला है। यहाँ पे क्या हो जाएगा, cos x cos y minus sine x into sine y, यह फार्मूला किसका है, तो कास जो है यक्स प्लस वाई का यह फार्मूला है।
यहाँ का हो जाएगा जीरो हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, जीरो हो जाएगा और वन हो जाएगा। यह किसका मान है? तो यह समीकरण नंबर तीन में इसका मान जो देख लीजिए, समीकरण तीन में मान जो निकला है, समीकरण तीन का मान क्या है, एफ एक्स प्लस वाई का यह मान आ गया। यह इसके स्थान पे जो है हम लोग क्या लिख सकते हैं, तो एफ एक्स प्लस वाई को लिख सकते हैं। तो अब यहाँ पे जो है लास्ट में क्या लिखेंगे, यह पूरा मान किसका आ गया है, तो यहाँ पे जो पूरा मान आया एफ एक्स प्लस वाई का मान आ गया। तो यही क्या हो जाएगा, राइट हैंड साइड हो जाएगा। यही सिद्ध करना था। तो समझ में आ गया होगा कि कैसे इसको सिद्ध करके बताया गया। तो आज का वीडियो कैसा था आप सभी विद्यार्थी जरूर कमेंट कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए।